बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to Foods Chain. आज हम बना रहे हैं beef kofta, जो कि बहुत ही delicious बनते हैं और बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाते हैं। तो जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है कीमा और ये मशीन से निकला हुआ बारीक कीमा है। ये तकरीबन लिया है वन के जी और कीमा बिल्कुल भी मोटा नहीं होना चाहिए। अब हम इसमें शामिल कर देंगे प्याज। प्याज लिए थे मैंने दो दरमियाने साइज़ के और इनको मैंने ग्रेट करने के बाद इनमें से पानी निकाल लिया है। अब हम इसमें शामिल करेंगे चार से पाँच कुटी हुई सब्ज़ मिर्च। अब इसमें शामिल करेंगे कुछ स्पाइसेस, जिसमें है सुर्ख मिर्च, जो कि ली है मैंने वन टेबल स्पून। सॉल्ट लिया है मैंने वन टेबल स्पून। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पिसी हुई काली मिर्च ली है हाफ़ टेबल स्पून। धनिया पाउडर लिया है मैंने वन टेबल स्पून और क्रश किया हुआ ज़ीरा लिया है मैंने वन टेबल स्पून। आप इसकी जगह पर ज़ीरा पाउडर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब हम इन तमाम स्पाइसेस को इसमें शामिल कर देंगे और अब इसमें डाल देंगे एक अंडा। अब हम इसमें शामिल करेंगे बेसन, जो कि मैंने लिया है फोर टू फाइव टेबल स्पून भर के। और अब इन तमाम चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ अगर आपको ज़रूरत महसूस हो तो एक से दो चम्मच बेसन इसमें मज़ीद शामिल कर दें। और अंडा हमने इसलिए शामिल किया है कि अंडे से कोफ्ते टूटेंगे नहीं। अब ये देखें अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है। अब हम इसकी बॉल्स बना लेंगे। बॉल्स आप छोटी या बड़ी जिस तरह आपको पसंद हो आप उस तरह से बना लें। और ये देखें मैं इसको छोटे साइज़ की बॉल्स बना रही हूँ और इसी तरह से हम सारी बॉल्स रेडी कर लेंगे। सारे कोफ्ते हम बना चुके हैं। अब हम चलेंगे इनको फ्राई करने की तरफ। और यहाँ पे ले लिया है मैंने एक कढ़ाई में घी और इसको मैं अच्छी तरह से गर्म कर लूँगी। फिर इसमें डाल दूँगी मैं इन कोफ्तों को। और हमने लो टू मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा फ्लेम भी नहीं होनी चाहिए। हमने इनको गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना। और साथ साथ इनकी साइड को चेंज करते जाएंगे। बहुत ज़्यादा भी चम्मच आप नहीं चलाएंगे ताकि ये टूट ना जाएं। बहुत एहतियात से हमने इनको फ्राई करना है और तकरीबन तीन से चार मिनट लगेंगे इनको फ्राई होने में और ये फ्राई हो जाएंगे। ये देख सकते हैं आप कि इनका कितना प्यारा गोल्डन कलर आ चुका है। अब हम इनको निकाल लेंगे। एक्स्ट्रा घी हम इसमें से निकाल देंगे और इसी तरह से हम बाकी के कोफ्ते भी फ्राई कर लेंगे। अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। यहाँ पे ले लिया है मैंने एक कढ़ाई और उसमें डाल देंगे एक कप के बराबर घी। घी को गर्म होने देंगे और इसमें शामिल कर देंगे प्याज, जो कि मैंने लिए थे दो दरमियाने साइज़ के और इनको इस तरह से बारीक काट लिया था। लो टू मीडियम फ्लेम पर हम इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें शामिल कर देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट वन टेबल स्पून और इसको भी हल्का सा सौते कर लेंगे।
अब इसमें शामिल कर देंगे कुटी हुई सब्ज़ मिर्च, जो कि मैंने ली थी तीन से चार अदद। इसको भी मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसमें शामिल कर देंगे कुछ स्पाइसेस, जिसमें लिया है मैंने नमक वन टेबल स्पून, सुर्ख मिर्च पाउडर लिया है मैंने वन टेबल स्पून, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। धनिया पाउडर लिया है मैंने वन टेबल स्पून, क्रश किया हुआ ज़ीरा लिया है हाफ़ टेबल स्पून और हल्दी पाउडर लिया है मैंने वन टेबल स्पून। अब हम इन तमाम चीज़ों को इसमें शामिल कर देंगे और इसकी अच्छी तरह से भुनाई कर लेंगे। यहाँ पे मैंने लिया है कौरमा मसाला टू टेबल स्पून, इसको शामिल करेंगे और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एक से डेढ़ मिनट हम इसकी भुनाई कर लेने के बाद इसमें शामिल करेंगे टमाटर का पेस्ट, जो कि मैंने तीन से चार दरमियाने साइज़ के टमाटर लिए थे और इनको मैंने इस तरह से उनका पेस्ट रेडी कर लिया था। इसको भी अच्छी तरह से भून लेंगे। और ये देखिए, इसकी भुनाई करते हुए हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं और ये इसका घी बिल्कुल ऊपर आ गया है। अब इस स्टेज पर इसमें शामिल कर देंगे हम दही, जो कि लिया है मैंने तकरीबन तीन चौथाई कप। और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और तकरीबन दो से तीन मिनट इसकी मज़ीद भुनाई कर लेंगे। ये देखिए, मसाला अच्छी तरह से भुन चुका है और ये बिल्कुल रेडी है यहाँ पर। अब हम इसमें शामिल कर देंगे फ्राई किए हुए कोफ्ते और इनको भी अच्छी तरह से मसाले में भून लेंगे तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए। चम्मच आपने एहतियात से चलाना है इस पॉइंट पर, वरना कोफ्ते टूट भी सकते हैं। और इसी तरह से दो से तीन मिनट में हमने इनको मसाले में इस तरह से कुक करना है। कोफ्तों को मसाले में कुक करते हुए तीन मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें शामिल कर देंगे दो से तीन गिलास पानी और एक दफ़ा चम्मच अच्छी तरह से चला लेंगे। और अब हम इन्हें ढक देंगे और कुक होने देंगे मीडियम फ्लेम पर। ये देखें, इसको एक बार चेक कर लेते हैं। ये पानी में उबाल आ चुका है और आप अपने पसंद के मुताबिक इसमें ग्रेवी रखें जितनी आपको चाहिए। ये देखें, बिल्कुल रेडी है। अब मैं इसको डिश आउट करती हूँ। ये देखें, बहुत ही ज़बरदस्त कोफ्ते बिल्कुल बनकर रेडी हैं और बहुत ही आसान रेसिपी है ये। बहुत ही सिंपल है इनको बनाना और बहुत जल्दी बन जाते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।